Hello and welcome to Amy Crazy Tadka मेरा नाम है तो आज की वीडियो में मैं आपके साथ में ऐसे गजब के Kitchen Tips शेयर करने वाली हूँ दोस्तों, जो आपके किचन में डेली लाइफ में आपको बहुत ही ज़्यादा काम आने वाली है। अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो के नीचे लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन के साथ सब्सक्राइब करेंगे तो सारी नोटिफिकेशन मेरे वीडियो की आपको सबसे पहले मिल जाएँगी। बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले दोस्तों, क्योंकि इससे ही मेरी सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचेंगी, वो भी सबसे पहले। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
दोस्तों, सबसे पहला टिप है हमारा तांबे के बर्तन को लेके। तो कॉपर के बर्तन को घिसना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होता है, इतना आसान नहीं होता है जितना स्टील के बर्तन को धोना। तो आज बहुत ही आसान सा तरीका मैं आपको बताऊँगी जिससे बहुत ही आसानी से आप इसके दाग धब्बे को छुड़ा सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे ले लिया है कोलगेट और एक ब्रश। आप कोई भी वाइट कलर का टूथपेस्ट ले सकते हैं। मैं आपको इस बर्तन का एक छोटा सा पार्ट ही घिस के बताऊँगी कोलगेट से, ताकि आपको पूरा आइडिया लगे कि कितना ज़्यादा ये क्लीन होता है। डिफरेंस आपको क्लियरली दिखाई दे, इसलिए मैं एक ही पोर्शन को यहाँ पे क्लीन करने वाली हूँ। अगर आपको बीच में सूखा सूखा सा लगे तो ब्रश को गीला कर लीजिए और फिर से इसे हम घिसेंगे। बस मैं यहाँ पे हल्के हाथों से घिस रही हूँ, बिल्कुल भी यहाँ पे ताकत लगाने की ज़रूरत मुझे नहीं पड़ रही है। कुछ देर घिसने के बाद इसे हम अच्छे से धो देंगे। तो मैंने अब इसे साफ़ पानी से धो दिया है। आप देख ही पा रहे होंगे कि दोनों का जो डिफरेंस है, जिस पार्ट को मैंने घिसा था और जिस पार्ट को मैंने घिसा नहीं था, दोनों का डिफरेंस आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा ही क्लीन हुआ है। साफ़ कपड़े से एक बार पोंछ लीजिए और फिर देखिए इसमें शाइन कितनी कर रही है, बिल्कुल नए जैसा ये चमकने लग गया है। तो अगर आपके पास भी कॉपर को क्लीन करने का कोई भी सामग्री नहीं होगी तो आप इस तरीके से बहुत ही सिंपल ट्रिक के साथ में कॉपर के बर्तन को क्लीन कर सकते हैं। दोस्तों, आजकल हम सभी के घरों में लकड़ी के परछे तो होते ही हैं, उसको हम धो के भी रखते हैं तो बहुत ही जल्दी फंगस लग जाता है। तो उसको अवॉइड करने का तरीका मैं आपको बताऊंगी। आप लगाइए खाने का तेल, कुकिंग ऑयल मैं यहाँ पे लगा रही हूँ। पूरे परछे को, पूरे जो जो भी आपके पास लकड़ी का सामान है किचन में, उसको आप लगा लीजिए इस तरीके से ऑयल, चाहे वो चॉपिंग बोर्ड ही क्यों ना हो। इस तरीके से ऑयल लगा के आप रख दीजिए तो उसको फंगस नहीं लगेगा। अगला टिप है हमारा वॉल क्लॉक को लेके। तो जितने भी वॉल क्लॉक हैं, हम अक्सर उसे क्लीन करना हमारा रह जाता है या फिर हम क्लीन करते हैं वो ठीक तरीके से क्लीन भी नहीं होती है। तो ऐसा तरीका मैं आपको बताऊंगी जिससे कि आप बहुत ही आसानी से क्लीन कर पाएंगे। तो मैंने यहाँ पे न्यूज़पेपर का एक टुकड़ा ले लिया है, उस पर थोड़ा सा पानी स्प्रिंकल कर दिया। अब इसी न्यूज़पेपर के टुकड़े से हम पूरी वॉल क्लॉक को पोंछ लेंगे। इसी कांच भी है, एकदम क्लियर हो जाएगी, क्रिस्टल क्लियर कांच उसकी लगेगी और बिल्कुल भी दाग धब्बे इसमें नहीं रहेंगे, सब के सब निकल जाएंगे।
और अभी आप देख पा रहे होंगे कितना अच्छे तरीके से हमारी जो वॉल क्लॉक है वो क्लीन हो गई। बिल्कुल भी इसमें कोई निशान नहीं है, कोई दाग धब्बे नहीं है। तो इस टिप को आप ज़रूर फॉलो करें, आपको बहुत पसंद आएगी। अगली टिप है हमारी नल को लेके। तो जितने भी नल हमारे घर में होते हैं उसे हम बार बार हाथ लगाने की वजह से, पानी के छींटे पड़ने की वजह से बहुत जल्दी नल जो है वो ख़राब दिखने लगते हैं। तो उन्हें क्लीन करने का बहुत ही आसान तरीका मैं आपको बताऊंगी। आप ले लीजिए यहाँ पे वाइट विनेगर, जो मार्केट में आपको आसानी से मिल जाएगा। इसे खाने में तो हम यूज़ करते ही हैं, साथ ही साथ इसे क्लीनिंग में भी यूज़ करते हैं। मैंने ले लिया यहाँ पे टिश्यू पेपर, थोड़ा सा विनेगर मैं इसके ऊपर डाल दूँगी और इसी से हम नल को क्लीन करने वाले हैं। इस टिप के साथ में बहुत ही आसानी से नल क्लीन हो जाता है। आपके घर पे जितने भी नल हैं आप इस तरीके से क्लीन कर सकते हैं। अभी आप देख पा रहे होंगे नल जो है पहले से शाइन करने लगा है। अब इसके बाद हम इसे क्लीन टिश्यू पेपर से पोंछ देंगे। ये बहुत ही सिंपल सा तरीका है नल को क्लीन करने का, तो इस टिप को भी आप ज़रूर फॉलो करें, ये आपको बहुत पसंद आएगा। दोस्तों अगली टिप है हमारी बैग्स की चैन को लेके। जैसे जैसे हमारी बैग्स पुराने होने लगती है, हमारी जो बैग्स की चैन है वो पहले जैसी स्मूथ नहीं रहती, बीच बीच में अटकने लगती है। तो उसको फिक्स करने का बहुत ही आसान सा तरीका मैं आपको बताऊंगी। आप ले लीजिए वैक्स क्रेयॉन्स, जो बच्चे यूज़ करते हैं अक्सर ड्राइंग करने के लिए, कलरिंग करने के लिए, वो ले लीजिए। उससे इस तरीके से हम चैन पे घिस देंगे। ऐसा करने से बैग की जो चैन है वो पहले जैसी स्मूथ हो जाती है। और अब आप देखिए कितना इजीली हम इसे लगा पा रहे हैं। बहुत ही स्मूथ फंक्शनिंग हो गया ये फिर से पहले जैसे। मान लीजिए दोस्तों अगर आपके पास क्रेयॉन्स नहीं है तो आप इसकी जगह पे मोमबत्ती यानी कि कैंडल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अगली बार अगर आपके बैग की चैन आपको परेशान करे तो आप इस टिप को ज़रूर फॉलो करें। दोस्तों अगली टिप है हमारी रिमोट की क्लीनिंग को लेके, जो बहुत ही कम लोग ध्यान देते हैं इसी क्लीनिंग के ऊपर। इसे क्लीनिंग ज़रूर के ज़रूर करें, क्योंकि बार बार हम हाथों से रिमोट को टच करते हैं, बहुत ज़्यादा बैक्टीरिया होता है। तो इसे क्लीन करने का बहुत ही आसान सा तरीका मैं आपको बताती हूँ। तो रिमोट को क्लीन करने के लिए मैंने ले लिया यहाँ पे सूखा ब्रश। इस ब्रश से हम सूखे ही इसे घिस देंगे, गीला नहीं करना है ब्रश को, बस सूखा ही हर जगह पे, हर बटन पे आपका जो ये ब्रश है वो जाना चाहिए। कुछ देर बाद जो आपका रिमोट है वो बिल्कुल अच्छे तरीके से क्लीन हो जाएगा। दोस्तों आज ही अपने घर में जितने भी रिमोट कंट्रोल्स हैं आपके घर में, वो सभी रिमोट कंट्रोल को इस तरीके से क्लीन कर लीजिए। तो ये देखिए रिमोट जो है कितने अच्छी तरीके से क्लीन हो गया। अगली टिप है हमारी सॉक्स को लेके। दोस्तों अक्सर सॉक्स में जो है बहुत ज़्यादा स्मेल आने लगती है, इसे हमें सेपरेट धोना ही पड़ता है और इवन वॉश करने के बाद में पूरी तरीके से क्लीन नहीं होता। तो इसको क्लीन करने का बहुत ही आसान सा तरीका मैं आपको बताऊंगी, जिससे स्मेल भी नहीं आएगी और सॉक्स भी बहुत अच्छी तरीके से क्लीन हो जाएगा। मैंने यहाँ पे लिया है नॉर्मल वाटर, प्लेन वाटर लिया मैंने यहाँ पे। उसमें डाल देंगे थोड़ा सा कोलगेट।
कोलगेट के बाद में इसमें डाल देंगे हम लोग हैंड वॉश। जो भी हैंड वॉश आप यूज़ करते हैं उसको आप ले लीजिए, थोड़ा सा डाल दीजिए और अच्छी तरीके से मिला लीजिए एक बार। तो कोलगेट और हैंड वॉश को मैंने यहाँ पे अच्छे से मिला लिया है और अब इसमें डाल देंगे सॉक्स को और हल्के हाथों से थोड़ा सा पहले मसल लेंगे। दस मिनट के लिए सॉक्स को इसी में छोड़ दें। दस मिनट हो चुके हैं। दस मिनट के बाद में सॉक्स को हम फिर से एक बार हल्के हाथों से मसल लेंगे ताकि जितने भी दाग धब्बे हैं वो छूट जाए। हल्के ही हाथों से इसे घिसेंगे और उसके बाद साफ़ पानी से इसे धो देंगे। तो मैंने यहाँ पे सॉक्स को दो तीन बार साफ़ पानी से धो दिया है। अब इसे हम सूखने डाल देंगे और सूखने के बाद मैं आपको बताती हूँ मैं इसका रिज़ल्ट। तो देखिए दोस्तों, मैंने इसे अच्छे से सुखा लिया है और आप देख पा रहे होंगे बिल्कुल भी इसमें दाग धब्बे नहीं है और बिल्कुल क्लीन और फ्रेश सॉक्स जो है वो लग रहे हैं। तो आप जब भी सॉक्स धोए इस टेक्निक को ज़रूर अपनाएँ। दोस्तों अगली टिप है हमारी मोबाइल फ़ोन को लेके। तो जित जो भी हमारी स्क्रीन होती है, स्क्रीन गार्ड लगाने के बावजूद उस पर देखिए उंगलियों का निशान आपको दिख रहा होगा। बार बार हमारे फिंगर्स टच होते हैं और बार और कितना भी आप इसे क्लीन करें हाथ से भी या कपड़े से भी ये क्लीन नहीं होने वाला। तो इसको क्लीन करने का बहुत ही आसान सा मैं तरीका बताऊंगी। आप जो भी टालकम पाउडर यूज़ करते हैं वो ले लीजिए, स्प्रिंकल कर लीजिए हल्का सा इसके ऊपर और अपने फिंगर से इसको क्लीन कीजिए, थोड़ा सा रब कीजिए और थोड़ी देर के लिए इसे क्लीन करते रहें। ऐसा करने से दोस्तों आपका जो स्क्रीन गार्ड है, आपका जो स्क्रीन है, डिस्प्ले है, वो बिल्कुल नए जैसा चमकने लगेगा। इसके बाद हम ले लेंगे टिश्यू पेपर और टिश्यू पेपर को इस तरीके से ऊपर से लेके नीचे तक हम वाइप करते हुए पूरा पाउडर को पोंछ लेंगे। अच्छे से पोंछेंगे। आप चाहें तो इसका जो कवर है वो निकाल के पोंछ सकते हैं। तो देखिए पूरा अच्छी तरीके से जो है स्क्रीन हमारी शाइन करने लग गई है और बिल्कुल नए जैसा हमारा स्क्रीन वापस से हो गई है। तो अभी आप देखिए दोस्तों, एक भी उंगली का निशान आपको इसमें नहीं दिखेगा। तो है ना एकदम कमाल की टिप। तो अगली टिप है हमारी लेदर शूज़ को लेके। लेदर शूज़ में बहुत ही जल्दी फंगस लगने लग जाता है। उसे अवॉइड करने के लिए बहुत ही अच्छी टिप मैं आपको बताती हूँ। आप ले लीजिए कोकोनट ऑयल, एक कपड़ा ले लिया मैंने, उस पर कोकोनट ऑयल लगा के और आपके शूज़ पे वाइप कर लीजिए, पूरे शूज़ पे, दोनों ही शूज़ पे अच्छे से हम वाइप कर लेंगे। ऐसा करने से शूज़ में बिल्कुल भी फंगस नहीं लगेगा और तो और इन शूज़ की शाइन जो है वो बरकरार रहेगी। और न्यूज़पेपर के यहाँ पे दो टुकड़े मैंने बना लिए हैं और उसका हल्का हल्का बॉल बना के शूज़ के अंदर डाल देंगे। इससे पूरा मॉइस्चर ये सोख लेगा शूज़ से। ऐसा करने से आपके शूज़ जल्दी ख़राब भी नहीं होंगे। अगली टिप है हमारी कंघी को लेके। तो कंघी जो हम यूज़ तो करते ही हैं, हर घर में होती है, लेकिन इसे क्लीन करना हम भूल जाते हैं। या फिर ऐसा तरीका इसे क्लीन करने का मैं आपको बताऊंगी जिससे कि इसका सारा बैक्टीरिया जो है निकल जाएगा और बहुत ही अच्छी तरीके से हमारी जो कंघी है वो क्लीन हो जाएगी। और कंघी को घिसने के लिए आपको मेहनत भी नहीं करनी पड़ेगी। मैंने यहाँ पे ले लिया है एक ग्लास और ले लिया है वाइट विनेगर। तो वाइट विनेगर जो है, जिसे सफ़ेद सिरका हम बोलते हैं, उसे हम डाल देंगे ग्लास में। आधा ग्लास फिल कर लेंगे और आधा ग्लास पानी डाल देंगे। तो आधा विनेगर आधा पानी मैंने यहाँ पे डाल दिया है। और इन कंघी को हम वन बाय वन करके इस ग्लास में डिप कर देंगे। अब इसे ऐसे ही छोड़ देंगे दस मिनट के लिए एक साइड, फिर इसे हम टर्न करेंगे। दस मिनट बाद हम इन सभी कंघी को टर्न कर देंगे और दूसरी साइड हम डिप कर देंगे और फिर से इसे दस मिनट तक ऐसे ही रहने देंगे। ऐसा करने से कंघी में मौजूद जो बैक्टीरिया होते हैं वो मर जाते हैं। दस मिनट हो चुके हैं। अब आप देख पा रहे होंगे कितनी हमारी जो कंघी है वो फ्रेश हो गई है, क्लीन हो गई है। इसे हम साफ़ पानी से धो देंगे और पोंछ देंगे। तो है ना एकदम कमाल की टिप, आप भी इस टिप को ज़रूर ट्राई करें।
दोस्तों कैसी लगी आपको मेरी वीडियो? वीडियो अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ वीडियो के नीचे लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन के साथ सब्सक्राइब करेंगे तो सारी नोटिफिकेशंस मेरे वीडियो की आपको सबसे पहले मिल जाएंगी। Thank you so much for watching this video friends, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।